हेलो फ्रेंड्स, एजुकिशन बाबा ओफिशिल यूटूब चिल पर आपा स्वागत है जुलाई 2020 में होने वाली सेटट परिश्चा के लिए बालविकास एवं सिच्छा सास से संबनित हम 500 परशनों की मैथमूर सीरीज कर रहे हैं इस सीरीज के अंतरगत यह हमारा 16 वीडियो है फ्रेंड्स, अगर आप हमारे इस चैनल के साथ नए हैं तो चैनल को सबस्क्राइब कर लें एवं लेटेस्ट नोडिपरिशन पाने के लिए पहला आइकन को प्रेस करें आज का पहला प्रशन है निमल कितने ऐसी कौन बुद्धी की परवासा नहीं है यानि इनमे ऐसी कौन सी ऐसी परवासा है जो आपकी बुद्धी की परवासा नहीं है पहला बुद्धी कार करने की एक विदी है दूसरा अप्शन है आपके सामनी बुद्धी ज्ञान अर्जन करने की छमता है तीसरा है जीवन की अपेचाकरत नवीन परशतियों से अपना सामाजिश करने की यक्ति की योगिता ही बुद्धी है अंतिम अप्शन है आपके सामनी राजनेतिक आर्थिक एवं सामाजिक सक्ति प्राप्त करने की प्रयोक्त युक्ति बुद्धी है तो इसमें आपका फोर्थ उप्षन सही उत्तर हुआ जो कि आपकी एक बुद्धी की प्रभाषा नहीं है यानि जो बुद्धी होती है वह कार करने की विद्धी भी होती है बुद्धी जो होती है अपका घ्यानारजन करने की छमता भी होती है और अपनी नवीन परस्तियों में सामाज़े से करने की चमता होती है उसे भी हम बुद्धी गयते हैं लेकिन राजनेते कार्थिक और सामा तरह साम्री है तो यह आपका जो अनुकरण दूसरी दूसरी विट्टी के बहाय की है और आपकाbuddy विंद्र कहा गया है, आपका पहला उप्सिनिस में से उत्तर होगा नेक्स्ट कोशन है आप अपनी कच्छा की बच्चों की बहुत दिक विक्वास में परिपक्ता लाना चाहते हैं इसके लिए आप निमिन मैसी किसका चुनाब करेंगी पहला बच्चों की समच आने वाली समस्यां को शुल जानी में उनकी मदद करेंगी दूसरा बच्चों को खूब गरेक कार देंगी तीसरा बच्चों को कच्छा कच्छ में चुक्चा बैठने को कहेंगी और फूर्थ है उप्रोक्त सभी यानि आपको बच्चे की बच्दिक विकास में उसमें परिपकुता लानी है तो इनमेंसे आपको क्या कार करना चाहिए तो हम बच्चों के सामने नई समस्यां को सुरु जानी में उनकी मदद करेंगी इसमें पहला आपसे नपका सही उत्तर होगा नेक्स्ट कुशन है आप की कच्चा का एक चात्र कच्चा में काफी बात करता है आप उसके विशे में पता करते हैं तथा पाते हैं कि वही चात्र अपने घर पर बहुत ही बात कम करता है तो आप उस चात्र के विशे में निम्न मेंसी क्या विचार देंगी पहला option आपके सामनी विध्याले प्रतिक समय बच्चों को खूब बात करने का आफसर देता है तीसरा है सिच्छकों की यह मांग है कि बच्ची विध्याले में खूब बात करें तीसरा option है उस बच्ची को उसका घर पशंद नहीं है और fourth option है आपका उस बच्ची के विचारों को विध्याले में मानता मिलती है जिद कोई बच्चा आपका घर पर बात नहीं करता है लेकिन विध्याले में खूब बात करता है तो इसका तात्पर यह होगा कि उसके विचारों को विध्याले में मानता मिलती है तो आपका fourth option इसका सर्यूत्त है होगा Next question है friends प्राकर्टिक पड्र्यावन का परभाव अधिगम की दसा को प्रतच्य रूप से परभावित्ख करता है सित्तात पर है यानि यो पा अपका प्राकर्टिक परभावन होता है वो अधिगम की दसागों परतर चुरूप से प्रभावित करता है क्या आर्थ है इसका जलवायू तथा वायूमंडरी दसाओं का योग बालक की बौधिक निश्पक्ति तथा त्रजल सीलता पर गहरा प्रभाव डालते हैं दूसरा अधिकताब तथा आंदरता बालकों की मानसिक चंता की विकास का दियोतक है तीसरा अप्षन है जलवायू तथा वायूमंडरी दसाओं की योग का प्रभाव बालकों की मानसिक चंता को प्रभावित नहीं करता है और आपका लास्ट अप्षन एंड मैंसे के उपरोक तो आपका जो प्राक्रतिक पर्यावन का अधिगम से जो तातपर है यहां पर यह होगा यानि जो जलवाई हूँ और आपका जो वाइमुंडल की जो दसाएं होती हैं वह बालक की बहुत देग निस्पति और सेजन सिलता पर पर प्रवाव डालती हैं नेक्स कुशन है आप अपने कच्छा के एक पिछले चात्र में अधिगम की गत्ती को तीब्र करना चाहते हैं जिससे वह सामवाने चात्रों की इसनरी में आ सकें इसके लिए आप निम्न मेंसे क्या उपाय अपनाएंगी यानि कुछ बच्चे ऐसे चात्रें आपकी क्लास में जो अधिगम में पिछडे हैं या और आप उनकी अधिगम की गती है उसको आप तीब्र करना चाहते हैं तो आप कौन सा अपनाएंगे पहला अप्सन है आपकी सामने उत्तम सिच्छन विदियों का प्रयोग करते हुए उसे सही दिसा में प्रीद करेंगे नेक्स है उसके मा जो आपकी समदेग आत्मक अनुकृया है दूसरा बालक की उद्धिपत प्रीद करते हैं तो इसके लिए उसके लिए उत्तम सिच्छन विदियों है उनका प्रेव करेंगे और उसे सही दिसा में प्रेट करेंगे तो उसमें आपका पहला उप्सन इसका सही उत्तर होगा ने जो दिपत अवस्था है जो किसी उद्धिपक के संद्रम में अनुकृया द्वारा व्यक्त की जाती है फौर्थ है बालक द्वारा किसी विष्यस दसा में दिया गया प्रतिटतर है और फौर्थ आपसन आपके सामले बालक के असंगधित प्यवार को उपरदश्यक करता है तो जो सम्वेग होती हैं वह बालक के किसी भी तसामे या किसी भी स्थिति में हो तो उस समय जो प्रत्वत्तर देता है वह उसका सम्वेग होता है इसमें 30 राप्षन इसका सयुत्तर होगा next question number 8 है आपका एक अध्यापक को अपने सेचिक किरियाओं के अभ्योजन के समय जाती भीदभाव के संदरव में अपनी सिच्छन प्रियाओं में क्या अपनाना चाहिए अध्यापक एक अपने सेचिक किरियाओं के समय जाते भीदभाव के संदरव में हमें अपनाना चाहिए इसमें आपका दूसरा अप्षन शयुत्तर होगा नेक्स डेफरेंट्स के सबसे आगे बैठा जाए तो आपकी सामनी option 4 है यानि जब कुछ निशक्त बच्चे हैं कुछ आपके तो आप उसको कच्छा में बैठाने के लिए कौन सी वेवस्ता करेंगी तो इसमें आपका पहला option सही होगा के जो कच्छा है उसमें छात्रों को कहीं पर भी बैठने के आजादी या सुब्धा प्रदान की जाए तो इसमें आपका question नमर 9 का पहला option सही उत्तर होगा नेक्स्टा question आपके लिए बुद्धी के प्रतदर्स सिध्धान्त का प्रतपादन निम्न में से किसने किया था पहला option आपके सामने थॉंपशन दूसरा option इस्पियर मैंन तीसरा option है थॉंडाइक फोर्थ आपके सामने बिने यानि बुद्धी का प्रतदर्स सिध्धान्त क कि ने प्रित्पादन किया है तो जो आपकी थॉम्शन मनोवग्यानक हैं उन्होंने बुद्धी के प्रतदर्श फिद्धानत का प्रित्पादन किया है पहला अप्षन इसका सयुत्तर होगा नेक्स्ट आप का वर्तमाल समय में सतत एवं ब्यापक मुल्यांकन की अंतरकत ग्रीडों में अंकों कावित्रन किया जाता है इस प्रनाली में कितने प्रिसत अंक प्राप्त करने वाले चात्र को बहुत अच्छा या बिग्रीड के अंतर रखा जाता है पहला अपसे ने आपका 90 से 90 से 100 परशंट दूसरा है 56 परशंट से 74 परशंट 75 से 89 परशंट 35 से 55 परशंट यानि आपसे पूछा गया कि शकते वह ब्यापक मूल लियंकन होता है उसमें आपकी स्रेंडियां बटी हुए है तो आपके सामने कुछ नमर्स दे रखें तो उसके था झाल दो मूल लियंकन की क्रिया के दौरां सिंचकवों को काफी साबधानी बरतने की आवशिक्ता होती है इस दौरां सिंचकों को निमलघित में से कौन सा कारण नहीं करना चाहिए पहला प्रतिक विद्यार्थी की अनुक्रिया की बारे में सम्में दल्शीन होना बच्चे की प्रगती के बारे में सूचना इकर्तित करना सच्छार्थियों के बिविन बर्गों में विभासित करना उनकी बीस्तोलना करना और बच्चों की विविन प्रकार की सुचनाओं को अभिलेखित बद्न करना यानि मूल्यांगन प्रक्लिया की समय यानि इसे चक है उसको किस प्रकार की साधाई है बड़नी चाहिए तो इसमें आपका देखिए कि जब एक चक मूल्यांगन कर रहा है तो उस समय बच्ची जो जो एक सिच्चा को नहीं करना चाहिए उसमें आपका तीसरा उप्षन से उत्तर होगा नेक्स्ट कॉशन है आप अपनी कच्छा में अपने सिच्छन के दोरान कड़ी मेहनत करती हैं फिर भी आपकी कच्छा में काफी से अच्छिक विविनता दिखाई देती है इसका क्या क पारन रोक सकता है यानि आप जो कच्छा है उसमें आप कड़ी मेहनत करती है यानि पनाते समय mechanics पूरा फोक उसम पर रखते हैं लेकिन फिर भी आपकी जो कच्छा है उसमें जो भी जिखाई दिकाना क्या होते हैं DE göre das picture में सूछ आते हैं दूसरा option है आपकी कच्छा के आपको पसंद नहीं करते थीसर अप्शन है व्यक्ति फॉर्थ उब्रोक्त मेंसे कोई नहीं तो आपका जो कितना भी सिच्छक कर रहा हूँ लेकिन जो तो इसमें आपका तीसरा option सही होगा कि भिन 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 छात्रों में जो व्यक्ते के गुणों होते हैं वह भिन भिन होती है अगर आपको मारे वीडियो सेशन परसंद आई तो लाइक करें और अपने उन मित्रों के साथ यह रवश्य करें जो सीटेट परिच्छा की तयारी कर रही है question number 14 है friends आपकी कच्छा की एक बालका मेरा बिध्याले में होने वाली पृतिक करिया के विशे में जानने के लिए अधिक उत्सुक्र रहती है तो आपकी इसकी उस प्रिक्रिया पर क्या प्रितिक्रिया होगी यानि एक बच्चा है जो बिध्याले में होने वाली प्रितिक्रिया पर हमेशा ही उत्रुसता से नजर बणाई रख दी है यानि वो जानकरी लेना चाहती है तो वह पी उस पर क्या प्रितग्रिया होगी मीरा एक पिछली बालका है मीरा एक सरजन्सील बालका है मीरा का मन पढ़ाय में नहीं लगता है या मीरा को खेलना पसंद है तो हम इस प्रकार की बच्चों को जो पहरे से ही स्विच्छा से नेक्स्ट कोशन है आपकी कच्चा का एक चात्रमोहन बूलती समय हकलाता है आप उसकी सिच्छा की प्रमंदन हितू क्या आवशक कदम उठाएंगी पहला उसमें अध्यन की गलत आद्वनों पर नियंत्रन कराएंगी दूसरा प्रधानाचार से उसकी सिकायत करेंगी नेक् नेक्स्ट कोशन है यह आप अपनी कच्चा की बच्चों में यह भावना जागरत करना चाहते हैं कि उन्हें विद्याली उपलब्दियों में सफल होना चाहिए तो इसके लिए आप निम्न में से क्या उपाय अपनाएंगी पहला बच्चों की बहुत दिक छमता का विकास क करेंगे तीसरा उप्चन है आपने शिच्चन में उच्चित विद्यों का प्रयोग करेंगे फूर्थ उप्चन है आपके सामने उप्रोक्त सभी तो यानि आपको अपनी कच्चा के अंतरगत जो विध्याली उपलब्दियों में सफल होने के लिए तो आप क्या क्या अप् को अपनाएंगे तो आपका फॉर्थ ऑप्शन इसका सही उत्तर होगा बढ़ते हैं एकले प्रिशन पर किसी बालक की समस्याओं के बिशे में पता लगाने के लिए कम उपयोगी मनोवेग्यानिक विदी है यानि आपके सामें चार ऑप्शन दे रखें तोन ऑप्शन में से आ व्यक्तिकत एतियास विदी तो इसमें आपकी जो सबसिक कम उपयोगी विदी है जो समस्याओं के बारे में जानने के लिए वह है आपकी परिशन विदी ऑप्शन तीसरा इसका सही उत्तर होगा बढ़ते हैं अगले प्रिशन पर पार्ठेकम निर्माड में सरवादिक महत् जाएं कि बच्चों की जो व्यक्तिकत भिनता हैं उनको ध्यान में रख करी पाठेकम का निर्माड होना चाहिए तो इसमें आपका पहला अप्शन इसका सही उत्तर होगा कि व्यक्तिकत भिनताओं को ध्यान में रख कर question next friends अधिगम के संदर्व में सच्छार्तियों एवं मनुवज्ञानिकों ने विविद प्रकार की परबासाइं दी इन परबासाओं के अनसार अधिगम चलने वाली निरंतर प्रक्रिया है तो आपको इसमें से अधिगम के बारें बताना है कि जीवन पर्रेंद चलने वाली प्रक सविया है इसमें पहला औप्सिन आपका सयुद्तर होगा की नेक्स्कोशन है बालत अपने चारव और जैन बस्तुओं और पश्टितूओं को देखकर जो चिंथन करता है वब यानि इस बॉद्च करता है यानी यह सामने उप्षन है प्रत्यच्यात्मक्चिंतन या फोर्त है कलपनात्मक्चिंतन जब बच्चा सामने उपस्तित चीज़ों को देखका कलपना कर रहा है या चिंतन कर रहा है तो उस प्रकार का चिंतन जो होता है वह आपका प्रत्यच्यात्मक्चिंतन कहलाता है यानि सामने च बच्चों का बहुत दिख विकास करने में फोर्थ दूसरा ऑप्षिन है बच्चों का ग्रहकार करने में तीसरा है बच्चों को धंड दिने में और फोर्थ ऑप्षिन है आपके सामने उप्रोक्त में से कोई नहीं यानि जो समाजी करने हैं उसमें सबसे पहले आपकी क्या ग प्याजी ने निम्न में से कौन सी विदी को अपनाया तो जीन प्याजी ने जो नेतिक विकास को समझाने के लिए कौन सी विदी को अपनाया था इसमें आपका सबसे पहला अप्षन है साचातकर विदी दूसरा अप्षन है आपके सामने तारकिव विदी तीसरा है जांज पर अवस्था की होती हैं यानि वह कौन सी अवस्था है जिस Make बच्चा आपका मैं कौन हूं क्या हूं मैं भी कुछ हूं इस प्रकार की भावनाय उसमें फ्रवड होती हैं तो पहला आपका आपका प्रोण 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 आर्मिग सच्छा के इंतरगत उसे सरवब्रतम किस विश्य की सच्छा-प्रदान की- जानी चाहिए My यानि बच्चे की आर्मिक सचा जब बच्चे की प्रार्मिक सचा शुरुवात होती है तो उस समय बच्चे को किस पकार की जो विश्य होनी चाहिए वो पढ़ानी चाहिए यानि किस पकार की विश्यों की सच्चा दी जानी चाहिए तो सबसे पहले बच्चे को हम उसे भासा क बारे में जयांका रही देंग यानि उसे सबसे पहले हो पहसा पढ़ाएंगे ईसमें आपका पहला प्रसन्कुल्स होगा कि बासा की सच्चा दीजानी चाहिए स्था review जीवन के नए मूल्यों नए विचारों वो परिवर्तनों का स्वागत करना और फोर्त है सभी धर्म वजाती वालों के साथ समनता का बेवार करना यानि एक अच्छा जो सिचक है उसके उद्यसे में क्या होना चाहिए तो आपका सबसे जो आपके इस पॉइंट सभी ठीक है ल जो भी माली जीए कि अप परवर्तन समाज में होती रहते हैं तो उसके अंसार जो विचार नहीं आते हैं तो उन सभी का उसको उसी के अंसार से ढलना चाहिए तो इसमें आपका उप्षन तीसरा सही उत्तर होगा नेक्स्ट कॉशन है बाल के इंदर सिच्छा में पाठ यक् उसके आधार पर नहीं होना चाहिए इसमें आपका ऑप्शन नमर दूसरा सही उत्तर होगा नेक्स डेफरेंट्स कोहलवर्ग के अंसार नैतिक विकास का प्रथम स्रण है यानि जो नैतिक विकास का सिध्धान दिया गया कोहलवर्ग द्वारा उसमें पहली जो अवस्था होती है वह कौनसे होती है दंड एवं आगया पालन की अभिमक्ता दूसरा है परस पर एक प्रथम चल्ण है तो इसमें आपका दंड एवं आगया पालन की अभिमक्ता जो ओती हो नैतिक विकास की अंतरगत जो कॉल बर द्वारा दिया गया है उसमें पहली अवस्था या प्रतम चल्ण उसको कहते हैं इसमें आपका फिस्ट इसका सही उत्तर होगा मैंक्स आपका आपकी कच्छा में एक से चार्थी टी एन को एनटी तता एस एडवलू सो को वास पड़ता है तो वह ग्रस्त है यानि एक बच्चा कोई सब्दों में जो हैं वो सब्दों को ठीक से नपढ़कर उनका दूसरा तात पर निकालकर पड़ता है तो वह किस परग बच्चा अगर आपकी सब्दों को जैसे बी को डी पढ़न जाए पड़े तो यह जो बीमारी होती है वह आपकी डिसलेक्सिया के अंतरगत आती है यानि वह डिसलेक्सिया विकार्शी पीडित होता है इसमें तीस राप्सन आपका सहयुत्तर होगा आपकी कच्चा में कुछ चात्रों की दस्टी कमजूर है और पढ़ने में वी भी कमजूर है वे आपसे निवीधन करते हैं कि वे स्यामपट पर देख नहीं पाती तो उन्हें आगे बैठने की अनुमती दी जाए तो आप ऐसी सिती में क्या करेंगे यानि कुछ बच्चे क इस सकते तो इसम्हें आपकी सांबने पेरी पौप्ण दे रखें पहला उन्हें डार देंगे पर ने में तुमन लगता नहीं और आगे बैठना चाहते हो दूसरा है उन्हें चस्मा प्रयोग करने की सला देंगे, तीसरा है उनकी इच्छा अनुसार उन्हें आगे बठा देंगे, जिससे विश्याम बट पर लेखे सामगे को देख सकें, फूर्थ उप्सन है उनके लिए अलग कर्च की विवस्ता का सुझाब देंगी, तो इसमें आपका तीस सही उत्तर होगा, उनकी इच्छा अनुसार उन्हें आगे बैठने देंगे, जिससे विश्याम बट पर लेखे सामगरी देख सकें, नेक्स्ट है फ्रेंज, आसका अंतिम प्रश्न, सिच्छा की पाठीचर्णा बदलती रहनी चाहिए, क्योंके, जो सिच्छा में जो पाठ बटना आता है, और फूर्त है, पाठीचर रहा सामाजिक निर्देश का पालन करती है, जिसमें आपका दूसरा आप्सन, बिल्कुर सही उत्तर होगा, कि जो समाज की आवशक्ता होती है, वह समाज आपकी सब जो आवशक्ता होती है, वो बदलती रहती है, तो उसी के अनु हैं, या आपके साथ साथ उन मित्रों के लिए भी लाबकारी होंगी, थैंकी फूर वाचेंग